आरव एक साधारन युवक था, जो अपने सपनों को पूरा करने के लिए हमेशा संघर्ष करता रहता था। वह एक छोटे से शहर में पलाब धा, जहां उसके माता-पिता ने उसकी शिक्षा के लिए हर संभव प्रयास किया। आरव बच्पन से ही महनती था, लेकिन उसे हमेशा लगता था कि वह दूसरों से पीछे है। स्कूल में अच्छे नंबर आने के बावजूद, जब आरव कॉलेज पहुचा, तो उसका आत्म विश्वास पहले जैसा नहीं रहा। उसने सोचा कि शायद कॉलेज की डिगरी ही उसकी सफलता की कुंजी होगी। लेकिन जैसे ही कॉलेज खत्म हुआ और उसने नौकरी की तलाश शुरू की, तो उसे लगातार असफलता ही हात लगी। हर जगह से वही जवाब मिलता, आपकी प्रोफाइल इस भूमी का के लिए उप्यूक्त नहीं है। इससे आरव पूरी तरह निराश हो गया। एक दिन, जब वह एक और असफल इंटरव्यू से लोटा, तो उसकी छोटी बहन, नहा, ने उसे उदास देखा और पूछा, भैया, क्या हुआ। आप इतने निराश क्यों लग रहे हो। आरव ने भारी मन से कहा, नहा, मैं कितना भी कोशिश कर लू, मुझे हर जगा से नकारा जा रहा है। लगता है, मुझ में कुछ कमी है। नहा ने प्यार से मुस्कुराते हुए कहा, भैया, क्या आपने कभी सोचा है कि इन असफलताओं ने आपको क्या सिखाया है। ये असफलताओं आपको मजबूत बना रही है, आप हर बार पहले से बहतर हो रही है। आरव ने नहा की बातों पर गहराई से सोचा, उस रात वह बहुत देर तक जाकता रहा, और अपनी असफलताओं को अलग नजरिये से देखने लगा। अगले दिन उसने अपने सबसे अच्छे दोस्त रोहन को फोन किया। रोहन ने आरव की पूरी बात सुनी और कहा, भाई, असफलताओं हमें गिराने के लिए नहीं, बलकि हमें आगे बढ़ाने के लिए होती है। तुमने जितने इंटरव्यू दिये हैं, उनका अनुभव तुम है, और भी बहतर बनाएगा। अगली बार जब तुम इंटरव्यू देने जाओगे, तो तुम पहले से ज्यादा तयार रहोगे। इस बात ने आरव को एक नई उरजा दी। उसने ठान लिया कि वहां हार नहीं मानेगा। उसने अपने रिजेक्ट हुए इंटरव्यू से सीखते हुए अपने कौशल को और भी निखारने के लिए ऑनलाइन कोर्सेज करना शुरू कर दिया। कुछ महीनों की कड़ी महनत के बाद उसे एक बड़ी कमपनी से इंटरव्यू का कॉल आया। इस बार आरव पूरी तरह से तयार था। उसने आत्म विश्वास के साथ इंटरव्यू दिया और जल्द ही उसे नौकरी के लिए चुन लिया गया। आरव ने इस अनुभव से एक एहम सबक सीखा। असफलताएं हमारे सफर का हिस्सा होती हैं लेकिन वे हमें रोकने के लिए नहीं बलकि हमें और मजबूत बनाने के लिए होती हैं। इस सफलता के बाद आरव ने न सिर्फ अपनी जिन्दिगी को बहतर बनाया बलकि वह दूसरों के लिए भी प्रेरणा का स्रोत बन गया। उसने अपनी कहानी को सोशल मीडिया पर शेर करना शुरू किया और जल्द ही वह एक मोटिवेशनल स्पीकर के रूप में पहचान बना लिया। आज, आरव को पता है कि जिन्दगी में हर चुनौती हमें आगे बढ़ाने के लिए होती है और असफलताओं से कभी डरना नहीं चाहिए। बस, हमें अपने होसले को बनाये रखना है क्योंकि हर असफलता हमें एक नई शुरूआत की ओर ले जाती है। सीख, जिन्दगी में असफलताओं आती हैं, लेकिन वे हमें और मजबूत बनाने के लिए होती है। हर असफलता हमें एक नई शुरूआत का मौका देती है। हार मत मानो, क्योंकि सफलता तुम्हारे कदमों में होती है।